हाई फ्रेंज देखे इससे बनाने के लिए मैंने 4 नमबर का कुरोश्या होक लिया है और देखे यह मोटा वाला उन है इससे हम बनाएंगे सबसे पहले हम ऐसे इसमें नॉट लगाएंगे अब इसमें हमें चैन बनाना है एक, दो, तीन, चार, पाँच देखिए इस तरह से हम यहाँ पे सतरा चैन बनाएंगे देखिए हमने इसमें सतरा चैन बना लिया है अब इसमें हमें डबल कुरोश्या का फंदा बनाना है देखे, ऐसे हम यहाँ पर इस चैन में ऐसे हुख करेंगे, यहाँ पर ऐसे हमें एक फंदा बनाना है इस तरह से, अब यहाँ पर देखे, इसकी नेक्ष्ट वाली चैन में, हम यहाँ पर ऐसे हुख करेंगे अब यहाँ पे हम एक फंदा बनाएंगे यहाँ पे दो फंदा हो गया एक दो अब यहाँ पे इसकी next वाली chain में हम यहाँ पे ऐसे एक फंदा बनाएंगे देखे हमने यहाँ पे जितने chain बनाए हैं उतने ही हमें यहाँ पे फंदे बनाने हैं हमने यहां पर टोटल 17 चैन बनाया था तो यहां पर हम इस तरह से 17 फंदे बनाएंगे हमने यहां पर 17 फंदे बना लिये हैं अब यहां पर हम एक चैन बना के इसे हम पलट लेंगे अब यहां पर हम चार फंदा बनाएंगे यहां पर हमें हुक करना है यहां पर दो यहां पर तीन अब यहां पर देखिए यहां पर यह चार फंदा हो गया अब यहां पर हमें पांच चैन बनाना है एक दो तीन चार पांच अब देखिए यहां पर हमें एक दो तीन चार चार फंदा छोड़के देखिए इस पांच फंदे में ऐसे हमें सिंगल कुरोश्य बनाना है देखिए इस तरह ऐसे बनाएंगे एक, दो, तीन, चार, पाँच पाँच चैन बनाके अब फिर से हम यहाँ पर चार फंदा छोड़ेंगे देखिए एक, दो, तीन, चार अब यहाँ पर इस पाँच पर फंदे में ऐसे हमें डबल कोरोशिया बनाना है एक, दो, तीन, चार देखिए जिस तरह से हमने यहाँ पर चार फंदा बनाया था उसी तरह से हमें यहाँ पर चार फंदा बनाना है अब यहाँ पर हम एक चैन बनाके इसे पलट लेंगे अब देखिए यहाँ पर हम चार फंदे के उपर चार फंदा बनाते जाएंगे पूरी पट्टी में देखिए हमने यहाँ पर चार फंदा बना लिया है अब यहाँ पर हमें चार चैन बनाना है ए, दो, तीन, चार चार चैन बनाके यहाँ पर हम ऐसे सिंगल क्रोश्य बनाएंगे देखिए इस तरह ए, दो, तीन, चैन अब यहाँ पर ऐसे हम सिंगल क्रोश्य बनाएंगे ए, दो, तीन, चार चैन अब यहाँ पर इस चार फंदे के उपर हमें चार फंदा बनाना है देखिए यहाँ पर इस तरह से बन गया एक चैन बनाके इसे हम पलट लेंगे अब यहाँ पर इस चार फंदे के उपर हमें फिर से चार फंदा बनाना है देखिए हमने यहाँ पर इस चार फंदा बना लिया है अब हमें दो चैन बनाना है ए, दो अब देखिए यहाँ पर इस बीच वाली जाली में हम यहाँ पर ऐसे फंदा बनाएंगे देखिए इसे हमें उतारना नहीं है इसे हम इसी पर ऐसे रहने देंगे हमने यहाँ पर देखिए एक टाइम फंदा बनाया है एक वीचे धागा लपेट के ऐसे दो धागा लपेट के तीन चार पाँच देखिए इस तरह से हम यहाँ पर पाँच टाइम करेंगे अब देखिए इसे हमें ऐसे बानना है ऐसे इस तरह से यहाँ पर यह बन जाएगा एक दो चैन बनाके अब इसी तरह से हमें फिर से बनाना है इसमें इसी जाली में ऐसे हम फिर से इसमें पाँच टाइम करेंगे एक दो तीन चार पाँच देखिए पाँच टाइम हो गया अब इसे हम फिर से ऐसे बान देंगे इस तरह एक दो चैन फिर से हम इसी तरह से बनाना है देखिए अब इसे पाँच अब इसे भी हम ऐसे बान देंगे देखिए यहाँ पर यह इस तरह से हो जाएगा अब यहाँ पर एक दो चैन बना के अब इस चार फंदे के उपर हमें चार फंदा बनाना है देखिए चार फंदा हो गया एक चैन बना के इसे हम पलट लेंगे अब यहाँ पर इस चार फंदे के उपर हम फिर से चार फंदा बनाएंगे देखिए हमने यहाँ पर चार फंदा बना लिया है अब हमें तीन चैन बनाना है एक दो तीन अब देखें हमें यहाँ पर फंदा बनाना है देखें जिस तरह से हमने यहाँ पर यह बुट्टी पनाई है हमें यहाँ पर इसी तरह से बनाना है हमने यहाँ पर एक टाइम किया एक, दो, तीन, चार, पांच पांच टाइम यहाँ पर हो गया अब ऐसे हम इसे बान देंगे अब एक चैन एब यहाँ पे हम फिर से इसी तरह से बुट्टी बनाएंगे एग दो तीन चार पांच पांच टाइम हमने यहाँ पे फिर से कर लिया है अब इसे हम ऐसे बान देंगे अब यहाँ पे हम ए दो तीन चैन बनाएंगे जैसे हमने यहाँ पे बनाया था अब यहाँ पे हम फिर से चार पंदे के उपर चार पंदा बनाएंगे देखिए यहाँ पे चार पंदा हो गया एक चैन बनाके इसे हम पलट लेंगे अब यहाँ पे हम फिर से देखिए हमने यहाँ पर चार पंद बना लिया है अब यहाँ पर ए दो तीन चार चैन अब यहाँ पर देखिए यहाँ पर बीच में हमें इसी तरह से बनाना है एक, दो, तीन, चार, पांच पांच टाइम हो गया अब इसे हम बालेंगे एक, दो, तीन, चार चैन अब यहाँ पर इस चार पंदे के ऊपर चार पंदा देखिए हमने यहाँ पर चार पंदा बना लिया है अब देखिए यह इस तरह से बन गया एक, चैन बना के इसे हम पलट लेंगे अब यहाँ पर फिर से चार पंदा बनाएंगे देखिए हमने एक pattern complete कर लिया है अब यहाँ पर देखिए यह वाले जो line हमने यहाँ पर पनाई थी यह जो पहली line design की है इसी line को हमें यहाँ पर repeat करना है देखिए यह design complete हो गई है देखिए एक, दो, तीन, चार, पाँच पाँच line में यह design complete हो जाती है अब इस line को देखिए हम यहाँ पर repeat करेंगे मैं आपको यहाँ पर थोड़ा सा बना के बता देती हूँ यहाँ पर तो हमें उसी तरह से बनाना है चार पंदे के ऊपर चार पंदा देखिए हमने यहाँ पर चार पंदा बना लिया है अब यहाँ पर हमें पाथ चैन बनाना है देखिए हमने यहाँ पर चार पंदा बनाने के बाद पाथ चैन बनाया था हमें इसी तरह से यहाँ पर एक बनाना है एक, दो, तीन, चार, पाथ चैन अब यहाँ पर देखिए हमें यहाँ पर इसे जॉइन कर देना है यहाँ पर इस फंदे में ऐसे ऐसे हम यहाँ पर सिंगल कुरोशिय बनाएंगे एक, दो, तीन, चार, पाथ चैन अब यहाँ पर हम फिर से चार फंदा बनाएंगे देखें यहाँ पर यह इस तरह से बन गया है यह वाली लाइन हमने यहाँ पर रिपीट कर लिया है अब यहाँ पर हमें यह वाली लाइन रिपीट करना है देखें फ्रेंस इसी पांस लाइन को रिपीट करते हुए आप इसकी लंबाई पूरी बना लिजे जितनी बड़ी पट्टी आपको बनानी है देखे फर्यास डिजाइन को repeat करते हुए हमने इतनी बड़ी पत्ती बना ली है obe rif Harley आपको इतनी बड़ी पत्ती बनानी है आप इसी design को repeat करते हुए इसी लंबा लीजेगा और देखें यहां पे लाश्ट में हमें एकidoा इसी तरह से बनाना रहता है जब हम पट्टी की लंबाई पूरी बना लेते हैं तो एक लेन हमें यहां पे ऐसे इसी तरह से बनाना रहता है तो यहां पे मैं आपको फंदो को सेट करके बता देती हूँ कि हमें लाश्ट में किस तरह से बनाना है जब आपकी लंबाई पूरी हो जाए पट्टी की तो आप यहां पर लाश्ट में फंदों को इसी तरह से सेट कर लिजेगा आप सेट के उपर चार फंदबनाना है यहां पे हमने चार फंदबना लिया है अब यहां पे भी हमें चार फंदबनाना है देखिए चार, पांच, छे, साथ, आठ देखिए यहाँ पे, आठ फंदा हमने बना लिया है, अब एक फंदा हम यहाँ पे बनाएंगे, नौ, अब यहाँ पे चार फंदा, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, अब यहाँ पे चार फंदा, चौदा, पंदरा, सोला, सत्रा, देखिए यहाँ पे इस तरह से हमें फंदों को बन करना है, हमने यहाँ पे 17 फंदा बनाया था, तो यहाँ पे हमें लाश्ट में भी 17 फंदा रखना है, इस तरह से पट्टी कम्प्लीट हो जाएगी, जब आपके लंबाई पूरी हो जाए, तो यहाँ पे लाश्ट में इस तरह से आपना लिचेगा, तो फ्रेंस अगर डिजाइन पसंद आई हो, तो फ्लीज वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, और अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बिल एकन को प्रेस कीजिए, ताके मेरे आने वाली वीडियो की नोटिफिकिशन आपको मि मिलती रहे, थैंक यू